हाई फ्रेंट्स वोलकम टो आरे केरेर अकेडमी आज अमों करेंगे आरारबी ग्रूप डी का 9 अक्टूबर का थर्ड शिफ्ट का मैथ और रेजिनिंग का कुश्चन करेंगे और इसमें कुछ-कुछ कुश्चन जो होगा वो जो फर्स्ट और सकेंड शिफ्ट में चुटा हो कुश्चन चालू करते हैं तो देखे सबसे पहला हम लोग कुश्चन सबसे पहले रेजिनिंग कर लेते हैं देखे कुश्चन है O का वैलू दिया हुआ था 16 ठीक है F O R 4 का वैलू दिया हुआ है आपको 40 तो हम लोग से पूछा गया था कि front का वैलू क्या होगा F R O N T front का व 4 का वैलू क्या होता है देखिए F का वैलू 6 होता है O का वैलू क्या होता है 15 होता है और R का वैलू क्या होता है 18 होता है इसको जोड़ेंगे तो 15, 15, 30, 30, 33, 33, 33 और 39 है और इसमें एक जोड़ दिये तो कितना हो गया ये हो गया 40 उसी तरह front का भी लिखना होगा हम लोग को तो front का क्या होगा यह निकालना था हम लोगो तो देखिए F का 6 हो गया R का 18 हो गया O का 15 हो गया N का 14 हो गया और T का कितना हो गया 20 हो गया और इसको जोड़ेंगे तो कितना होगा देखिए 73 हो जाएगा कैसे देख लिजे 20, 30, 35, 35 और 40, 45, 45, 10 55, 55 और 3 कितना हो गया 55 और आपको 55 और 8 कितना हो गया 63 और 10 73 ठीक है तो 73 हो गया और 73 में हम लोग 1 जोड़ेंगे तो यह क्या हो जागा 74 तो कहने का मतलब है कि ऐसा कुछ क्वेश्चन आ रहा है जो कि पहले आता था एक वैलू जो डिरेक्ट होता तो वो दे दिता है अब क्या कर रहा है कि उसमें कुछ प्लस माइनस करके दे रहा है तो आप लोग क्या करना हमेशा वैलू लिख लेना पहले अगर सबका वैलू लिख लोगे न तो आपको पता चल जागा जोड लेना एक बार अगर यहाँ पर अलग दिया हो तो ठीक है अगर यहाँ पर 16 दिया हुआ जैसे ही आप ओका पंदर देखोगे तो एक जोडा हुआ पर पहलों को जब 39 लिखोगे तो देखोगे 40 देख तो एक जोड लोगे उसी तरह जब इसका जोड़ोगे तरह 73 आएगा एक जोड़ोगे तरह 74 हो जाएगा चलिए देखते हैं next question next question है देखिए question है odd one out करना है odd one out 64, 72 84 और 108 तो इसमें odd one कौन सा है तो यहाँ पर दो तरीके से इसको odd one out कर सकते हैं देखिए 3 से यह divisible है यह भी 3 से divisible है और यह भी 3 से divisible है मतलब कि 3 से divisible 72 3 से divisible है, 84 3 से divisible है 108 3 से divisible है मगर 64 जो है यह 3 से divisible नहीं है और दूसरी दूसरा तरीका क्या है कि यह 8 का square है 8 का square है और बाकि सब किसी का square नहीं है, तो ये भी एक तरीका है, या फिर 3 से divisibility था, बाकी 3 का, 72, 84, 108, 3 से divisible है, 64, 3 से divisible नहीं है, चलिए next question देख लेते हैं, next question है, copper, bronze, gold, और silver, इसमें से odd one out करना है, odd one out, तो इसमें से odd कौन सा होगा, bronze होगा, बाकी सब metal है, bronze को छोड़के, तो bronze क्या हो गया, इसका answer हो जाएगा, चलिए next question देखते हैं, next question है, 20 को, 20 को क्या लिखा गया है, 11, और उसी तरह आपको क्या लिखना है, 102 को क्या लिखा जाएगा, ये बताना है, तो देखिए, जैसे ही, अम क्या गया, घट गया है, तो 20 को क्या करेंगे, 2 से divide कर दिया, तो ये कितना हो गया, 10 हो गया, और 10 में 1 जोड़ देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, 11 हो जाएगा, उसी तरह 102 को, 2 से divide कर देंगे, 2 पचे 10, और ये हो जाएगा, 1, और 51 में 1 जोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा, 52 आपका answer हो Moon किसे related है? Moon related है satellite से. ठीक है? Moon क्या है? Earth का satellite है. तो Earth क्या है? ये पूछा गया. तो Earth आपको 4 option दिया रहेगा. यहाँ पर दिया रहेगा planet. ठीक है? दूसरा satellite. Satellite. तीसरा galaxy. तो आपको क्या मरना रहेगा? 4. None of these. तो none of above. तो इसमें से answer आपको क्या होगा? planet होगा. क्योंकि आपको Earth क्या है? एक planet है. तो आपका actual answer क्या हो जागा? planet हो जागा. चलिए next देखते हैं. अब देखते हैं. थोड़ा समयत का question देख लेते हैं. थोड़ा मयत का question अभी कम मिला जी shift में. तो देख लेते हैं. एक question आया है. कि 15, 45 और 320 का HCF निकालने के लिए. तो आप लोग 10 से पढ़ते आया हो. इसका answer आप लोग comment session में लिख के ज़रूर बताईएगा. देख लिजे. next question देख लेते हैं हम लोग. trigonometry का. sec power 4 theta minus sec square theta equal to 3 दिया हुआ था. और यहाँ पर पूछा गया है कि 10 power 4 theta और plus 10 square theta क्या होगा. यह हम लोग को निकालना है. ठीक है? तो सबसे पहले इसको हम लोग solve करते हैं. यहाँ से क्या करेंगे? sec square theta हम common ले लेंगे. तो sec square theta common ले लेंगे. sec square theta minus 1 हो गया. equal to 3. अब यह sec square theta minus 1 को क्या लिख सकते हैं? 10 square theta. और sec square theta बराबर क्या होता है? 1 minus 10 square theta. 1 plus 10 square theta. ठीक है? sec square theta minus 10 square theta बराबर 1 होता है. तो sec square theta बराबर 1 plus 10 square theta हो गया. equal to 3 हो गया. अब इसको multiply कर देजे. तो क्या हो जाएगा? 10 square theta plus 10 power 4 theta equal to 3 हो गया. आपका answer यह आपका answer हो गया चलिए next देखते हैं next दिया है time and work का question 60 आदमी मिलकर 30 दिन में काम को करते हैं 30 दे में 60 दिन में काम को करते हैं 60 men can do a complete work in 30 days after 6 days 6 दिन बाद 6 दिन बाद 12 men left 12 आदमी छोड़ देते हैं काम को 6 काम कितना दिन में complete होगा 6 काम 6 काम कितना दिन में होगा यह पूछा गया कितना दिन में होगा 6 काम कितना दिन में होगा तो अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ देखिए total work कितना हो गया 60 into 30 total work हो गया अब देखिए, 6 दिन बाद 12 आदमी छोड़ते हैं, तो 6 दिन तक पूरा आदमी काम किया, 60 आदमी 6 दिन तक काम किये, उसके बाद क्या किये कि इसमें से 12 आदमी छोड़के चले गए, तो 12 आदमी छोड़ दिये जब तो यह कितना हो गया, 48 हो गया, पहले 60 आदमी थे, 6 दिन इस साइड लेके चले गए, ठीक है, तो माइनस में आ गया, अब 48X, अब 60 यहाँ से कॉमन ले लेंगे, तो 30 माइनस 6 हो गया, इक्वल टू 48X हो गया, और यह क्या हो गया, 60 इंटू 24 इक्वल टू 48X, अब 24 से यह 2 मर्त में गया, और 2 से यह कितना गया, 30, तो यह क्या हो गया अब 48 आदमी 30 दिन में काम को complete कर देंगे तो 30 इसका answer हो गया चलिए next question देख लेते हैं next question देखिए question बहुत असान सा रहा है मतब कि आप असानी से कर सकते हैं question को कोई दिक्कत नहीं है question है x square plus y square plus xy divided by x cube minus y cube ठीक है और x का value यहाँ पर 18 दे दिया है और y का value दे दिया है 17 ठीक है और आपसे पूछा है क्या होगा इसका value 4 option देख लिजे 1 दूसरा option 3 तिसरा option 5 और 4 होगा 180 तो अब देखिए ऐसे question को करने का सबसे बहतरीन तरीका है आपको कुछ नहीं करना है x square plus y square plus xy और divided by देखिए x q minus y q तो इसका formula होता है x minus y और होता है x square plus y square plus xy यह cancel हो गया बचा क्या 1 by x minus y अब यहाँ पर देखिए 1 by x का value कितना है 18 और y का value कितना है 17 तो यह क्या हो गया 1 by 1 equal to 1 आपका answer हो गया ठीक है तो यह question आया था छेले thank you for watching share and subscribe मैं चैनल